Akali Dal के प्रत्याशी Charanjit Singh Brar ने Har Khabar से बातचीत के दौरान कहा कि राजपुरा के मौजूदा विधायक Hardial Singh Kamboj ने केवल इन पांच सालों में अपना निजी विकास किया है। Hardial Singh Kamboj ने लोगों को केवल झूठे आश्वासन दिए हैं और क्या कुछ कहा उन्होंने, आइए आपको सुनवाते हैं।
नमस्कार, Har Khabar देख रहे सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। लगातार विधानसभा चुनाव 2022 पंजाब में देखते हुए प्रत्याशी पूरे दमखम के साथ मतदाताओं के बीच जा रहे हैं और आज हमारे साथ शिरोमणि Akali Dal के प्रत्याशी जो कि राजपुरा विधानसभा से चुनाव लड़ रहे हैं, पूर्व उप मुख्यमंत्री सुखबीर सिंह बादल के ओएसडी रहे हैं। जी हां, मेरे साथ हैं Charanjit Singh Brar. तो बराड़ साहब, बहुत बहुत स्वागत है।
जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जी।
बराड़ साहब, एक आपका बयान हम देख रहे थे जिसमें आपने कहा था कि माझा और मालवा में, माझा और दुआबा में शिरोमणि Akali Dal बहुत ज्यादा सीटें लेकर के, यूं कहें कि पूर्ण बहुमत के साथ विजयी होगी, 45 सीटें आप बोल रहे थे, तो क्या कहेंगे?
देखिए, ऐसा है कि 25 सीटें माझे की है और मैंने बोला कि 20 सीटें आ रही है जो शिरोमणि Akali Dal बहुजन समाज पार्टी को, और 23 सीटें जो है इसकी दुआबा की है, तो 23 में से 20 सीटें आ रही हैं, क्योंकि दुआबा तो मैंने बहुत सारा काम किया और मैंने तो इलेक्शन भी दुआबा से लड़ना था। अगर शिरोमणि Akali Dal बहुजन समाज पार्टी का गठबंधन ना होता तो मैंने नवां शहर से इलेक्शन लड़ना था, जहां कल बहन मायावती जी आके संबोधन करके गए हैं। तो मैं बड़ी बारीकी से उस खित्ते को जानता हूं। तो मैंने संबोधन करते ये बोला था कि जब 40 सीटें हम 48 में से जीत के आ रहे हैं तो कौन रोक सकता है सरकार बनाने के लिए। ये कान जो वॉल पे लिखा पड़ा है, पड़ा है कि सरकार गठबंधन की बन रही है, इसलिए 40 उधर से आ रही है और 67 सीट में से ये 40 हम कम से कम इधर लेंगे। 80 से कम नहीं आएगी और 80 से ऊपर कितनी जा सकती है ये परमात्मा बताएगा और लोग बताएंगे।
80 से आपने कहा कि कम नहीं आएगा, लेकिन आपके विरोधी आप पर आरोप लगाते हैं कि जो शिरोमणि Akali Dal का कैंडिडेट है वो बाहरी कैंडिडेट है, चाहे वो बात हम कर लें Hardial Singh Kamboj की, नीना मित्तल की या जग्गा की, और सभी का यही कहना है कि बराड़ साहब पैराशूट से आए।
देखिए, ऐसा है कि मैं हरदयाल से पूछना चाहता हूं कि वो इस गांव जज्जों से जमा हुआ है या बुड्ढनपुर का पैदा हुआ है कि राजपुरा शहर का पैदा हुआ है या बनूड़ का पैदा, कहाँ का पैदा हुआ है? इसका गांव पटियाला से परली साइड पड़ता और ये यहाँ रहता भी नहीं है। यहाँ कोठी जरूर ले रखी है क्योंकि पैसे पूसे खूब इकट्ठे कर लिए हैं, तो वो कोठी ले ली है, मगर इस, इनको नींद ही नहीं आती। दिन में सामान समून इकट्ठा किया और रात को पटियाला जाके सोता है। और पिछले 20 साल से ये सियासत कर रहा है यहाँ। और मैं कह सकता हूं कि मैं जून से यहाँ आया हूं और 4 रातें बाहर रहा हूं। 3 रात मैं बेटे की शादी करने के लिए गया था और एक रात मैंने दरबार साहब रहा था, अमृतसर साहब, तो, तो बाहर रहा था। तो जून में से मैं तो फिर 4 रातें बाहर रहा हूं। मैं 11 बजे चंडीगढ़ से फ्री होता हूं, मेरा चंडीगढ़ में पहले से ही घर है, तो मैं तो भी आके राजपुरा में सोता हूं। इसलिए ये तो एक बाहरी कहने की बात है, मगर जिस दिन पार्टी का फैसला हो गया, मैंने घर ले लिया, आधार कार्ड मेरा यहाँ का है, अगर मैं जेब में हाथ डालूं पता नहीं है मेरे पास कि अभी नहीं है, तो सब कुछ यहीं का ही है अभी। तो वोटर, मैंने वोटर कार्ड यहाँ का बना लिया है।
लेकिन Hardial Singh Kamboj का कहना है कि मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी है पूरे पंजाब में जिसे तीन अवार्ड मिले हैं विकास को लेकर।
देखिए, ऐसा है कि अवार्ड कैसे खरीदे हैं या लिए ये तो मुझे मालूम नहीं, मगर उनके विकास की मुंह बोलती तस्वीर लोगों ने देखी है। जिस दिन दिवाली के दिन सभी लोग पटाखे फोड़ रहे थे, यहाँ छह लोग, छह बच्चे मारे गए थे और सैकड़े लोग जो अस्पतालों में दाखिल पड़े थे, तो तब तो उनके घर तक राशन तक भी नहीं पहुंचा पाया था ये एमएलए। ये मैं कोई उनकी गरीबी का मजाक नहीं उड़ा रहा हूं, जो गरीब लोग थे। तब तो ये कह रहा था इनके गंदा घर में पानी जाना ही है, ये तो अनऑथोराइज्ड कॉलोनी है। तो मैंने जब सवाल पूछा कि ये पानी पूछ लेता है कि ये अनऑथोराइज्ड कॉलोनी में जाना है या ऑथोराइज्ड कॉलोनी में जाना है, फिर ऑथोराइज्ड कॉलोनी में ठीक चला जाता होगा और फिर, फिर फंस गया तो फिर कुछ और बोलने लगा। इसलिए मैं ये बोलूंगा कि ये कैसे इन्होंने अवार्ड लिए ये तो मैं पड़ताल करूंगा जब मौका आएगा। मगर आप जो हमारी बनी हुई फोर लेन सड़क है वो हमारी बनी हुई है और पुल भी हमारे समय में बना है, और उसके लेफ्ट साइड चले जाएं 200 फीट या राइट साइड चले जाएं तो आपको गंदगी के ढेर दिखेंगे और आपको दिखेगा कि कैसा विकास है। इसलिए ये तो झूठ बोलने के आदी है। जो कांग्रेस गुरु नानक साहब की गुरबाणी हाथ में पकड़ के झूठ बोल सकते हैं, तो ये हरदयाल वर्गीय एमएलए का क्या कह रही।
चौक चौराहों को बहुत भुनाया जा रहा है कि चौक चौराहों का नवीनीकरण कर दिया। Hardial Singh Kamboj मतदाताओं को भी कह रहे हैं कि राजपुरा में नए चौक बनाए गए।
देखिए, ऐसा है एक ही चौक बना है और उस चौक की दो जगह से पेमेंट हुई है, उसकी भी विजिलेंस इंक्वायरी होगी। हिंदुस्तान लीवर के तरफ से वो चौक बनाया गया और लोगों से पैसे इकट्ठे किए गए कि हमने इसके ब्यूटिफिकेशन करना है, ये करना है, वो करना है। तो अब मेरे पास सभी लिख के दे रहे हैं ना, जब वक्त आएगा तो बताएंगे कि कैसा कैसा क्या हुआ है। इसलिए ये मैं कह सकता हूं कि इनके चीफ सेक्रेटरी ने बताया था कि छप्पन सौ करोड़ का शराब के माफिया के कारण जो है नुकसान हुआ। पहले एक फैक्ट्री पकड़ी गई, बेशर्मी की हद तो तब हुई जब तीन महीने के बाद फिर पकड़ी गई। बेशर्मी की हद तो तब हुई जब थाने में पड़ा जो मटेरियल था वो फिर भी बेच दिया। यार ये ऐसे कैसे राजपुरा का नाम सट्टे में सारे देश में बदनाम कर रखे, कसीनो तक खोल रखे हैं। बनूड़ में सत्तर जोड़े पकड़े गए थे एक एकदम। तो ये, ये इनकी बगैर किसी मिली भुगत से चल रही।
ये थे हमारे साथ Charanjit Singh Brar. देखिए, बहुत ही एक तरह से मैं कहना चाहूंगा कि बहुत ही फोकस्ड तरीके से साक्षात्कार में सवालों के जवाब दिए हैं और बड़ी बेबाकी से दिए हैं। अब ये देखा होगा कि आने वाले समय में क्या ये इन सभी वायदों पर, इन सभी बातों पर खरे उतर पाते हैं, अगर मतदाता इन पर विश्वास जताता है। बहरहाल ये समय के गर्भ में है। हमारी नजर एक एक प्रत्याशी पर बनी हुई है और 117 की 17 विधानसभा सीटों पर बनी हुई है, हर राजनीतिक दल पर बनी हुई है और पल पल की राजनीतिक खबरें आप तक हम लाते रहेंगे, क्योंकि हर खबर की नजर रहती है हर खबर पर। आप देखते रहें Har Khabar. कैमरा पर्सन हरदीप के साथ मैं स्वर्ण राजपुरा से।